तो डियर स्टूडेंट, आज की इस वीडियो में बात करेंगे ba 4th semester यानी कि बीए चतुर्थ सेमेस्टर के Geography यानी भूगोल के MCQ टाइप के मोस्ट Important Question answer के बारे में। तो जिन जिन भी यूनिवर्सिटी में परीक्षाएँ ba 4th semester की लगी हैं उनका सब्जेक्ट भूगोल है यानी कि Geography, उनको कंप्लीट वीडियो जरूर देखनी चाहिए, काफ़ी हेल्पफुल प्रश्न है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। और ये आपका अपना ही चैनल success2u है, तो अगर आपको जानकारी अच्छी लगेगी, वीडियो अच्छी लगेगी तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। चलिए बढ़ते हैं क्वेश्चन की ओर। तो आज की इस वीडियो का जो सबसे पहला प्रश्न है कि, अ, जिन खनिजों से धातुएं प्राप्त की जाती हैं उन्हें क्या कहा जाता है। ठीक है, तो जिन चीज़ों से खनिज, खनिज वाली धातु, ठीक है, प्राप्त होती है उन्हें क्या कहा जाता है इन ऑप्शनों में से, तो उसको कहा जाता है धात्विक खनिज। ध्यान रखेंगे, पॉइंट बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है। अगला कि धात्विक खनिज किस चट्टान में पाया जाता है, तो ये भी महत्वपूर्ण टॉपिक है। तो जो धात्विक खनिज होते हैं ये आग्नेय चट्टान में पाया जाता है। आ नंबर सही जवाब होगा, ध्यान रखेंगे। अगला क्वेश्चन कि चक्रीय संसाधन कहते हैं किस चीज़ को, तो ध्यान रखेंगे जो चक्रीय संसाधन है वो धात्विक खनिज को कहा जाता है। सही जवाब बा होगा। अगला है कि ऐसे खनिज जो प्रकृति में अपने मूल रूप में पाए जाते हैं उन्हें क्या कहते हैं, तो ऐसे खनिज जो प्रकृति में अपने, अ, मूल रूप में पाए जाते हैं उनको अध्या, ठीक है, अध्या, आध्यात्मिक खनिज बोला जाता है। ठीक है, अध्या, आध्यात्मिक खनिज, ध्यान रखेंगे, आ नंबर सही जवाब होगा। अगला प्रश्न है कि धात्विक खनिज है, तो धात्विक खनिज के अंतर्गत कौन-कौन आता है, तो ध्यान से सुन लीजिएगा। जो धात्विक खनिज है उसमें लोहा आ जाएगा, सीसा आ जाएगा, पारा, ये सब क्या है, धात्विक खनिज है, ध्यान रखेंगे। अगला है कि अधात्विक खनिज, अधात्विक की बात हो रही है, ठीक है, तो अधात्विक खनिज पाए जाते हैं किस चीज़ में, तो अधात्विक जो खनिज है वो परतदार चट्टान में पाए जाते हैं, ध्यान रखेंगे। इसमें दो क्वेश्चन छिपे हुए हैं। पहला क्वेश्चन कह रहा है कि धात्विक जो खनिज है वो किस चट्टान में पाए जाते हैं, तो आपको आग्नेय चट्टान सेलेक्ट करना है, धात्विक खनिज, ठीक है। अब यहाँ पर क्वेश्चन है कि अधात्विक खनिज, तो ध्यान रखेंगे अधात्विक खनिज जो है वो परतदार चट्टान में पाए जाते हैं, ठीक है, और धात्विक आग्नेय चट्टान में, इस बात को ध्यान रखेंगे, दोनों प्लस पॉइंट है आप लोगों के लिए क्वेश्चन, ठीक है। अगला है कि धातु उद्योग के महत्वपूर्ण धात्विक खनिजों खनिज जो होते हैं इनका निर्माण किस काल में हुआ है, तो सही जवाब हो जाएगा पोलियोजोइक काल में धातु उद्योग के महत्वपूर्ण धात्विक खनिजों का निर्माण हुआ है, इसलिए इसका सही जवाब हो जाएगा आ नंबर। अगला है कि यांत्रिक सभ्यता का धुरी उपमा किस खनिज को प्रदान है, ठीक है, तो सही जवाब इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर 8 का लौह खनिज, ठीक है, आ नंबर सही जवाब। अगला कि किस प्रकार का लौह अयस्क सर्वोत्तम कोटि का होता है, तो किस प्रकार का लौह अयस्क जो है वो सर्वोत्तम कोटि का प्रकार का होता है, तो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर राइट आंसर मैग्नेटाइट, बा नंबर सही जवाब, मतलब द नंबर, ठीक है, मैग्नेटाइट। अगला क्वेश्चन है मिलान करने के लिए है, ठीक है। आ, तो ये क्वेश्चन आने की कम उम्मीद है, इसलिए आप इसे इग्नोर भी कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पर लिखा कि लोह अयस्क प्लस धातु संबंधित संपन्नता प्रतिशत, मतलब कि इधर ये लोह अयस्क के नाम है, इधर जो उस चीज़ धातु जो है उसमें कितने प्रतिशत धातु पाई जाती है उस वो आपको बताना है, ठीक है। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि पहला जो है वो एक नंबर से मिलाया जाएगा, बी नंबर जो है वो चौथे नंबर से मिलाया जाएगा, और सी जो है वो तीन नंबर से मिलाया जाएगा, और डी जो है वो दो नंबर से मिलाया जाएगा, मतलब दो नंबर से, ठीक है, ये दो नंबर से, ये वाला इससे, ये वाला इससे, ऐसे ही मिलान किया जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि लौह अयस्क उत्पादक लौह अयस्क उत्पादकों का सही अवरोही क्रम क्या है, ठीक है। तो सही जवाब इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर बा, ठीक है। तो यानी कि पहले चाइना, फिर ऑस्ट्रेलिया आएगा, ठीक है, फिर आएगा ब्राज़ील, फिर आएगा भारत, ठीक है, यही सही जवाब होगा। ये हो गया इसका अवरोही क्रम, क्योंकि इसी हिसाब से, ठीक है, इन देशों में जो है लौह अयस्क पाया जाता है, ठीक है, ध्यान रखेंगे, और उत्पादक होता है। अगला कि चीन का मंचूरिया, संतुग एवं सांसी प्रसिद्ध है किस चीज़ के लिए? तो ये जो प्रसिद्ध है ये लोह अयस्क के लिए प्रसिद्ध है, इसलिए सही जवाब आ होगा। अगला भी क्वेश्चन है कि लौह अयस्क उत्पादक क्षेत्र को देश से सम्मिलित कीजिए। तो ध्यान से सुनेंगे आप सभी, सही जवाब इसका आपको सही सेलेक्ट करना है, ठीक है। ए का जो है वो टू नंबर पे जाएगा, देखिए ए का टू नंबर पे जाएगा, और जो बी है वो थ्री नंबर पे जाएगा, और जो सी है वो वन नंबर पे जाएगा, और जो डी है वो फोर नंबर पे जाएगा, ठीक है। इस प्रकार आप इसका मिलान करेंगे, ठीक है। अगला प्रश्न प्रस्तुत है कि तांबा को क्रमशः टिन व जस्ता में मिलाने पर क्रमशः क्या बनता है? तो तांबा को क्रमशः टिन व जस्ता में मिलाने पर जो बनता है उसको बोलेंगे कांस्य एवं पीतल बनता है। आ नंबर इसका सही जवाब होगा। अगला कि तांबा के क्रमशः शीर्ष उत्पादक शब्द कौन से हैं? तो सही जवाब हो जाएगा चिली, पेरू, चीन। ब नंबर सही जवाब होगा। अगला प्रश्न प्रस्तुत है कि चिली का कौन सा क्षेत्र तांबा का प्रमुख उत्पादक क्षेत्र है? तो वो क्षेत्र है क्योंकि कमाटा पर्वत। आ नंबर सही जवाब होगा। अगला कि का कटंगा क्षेत्र किस देश का तांबा उत्पादक क्षेत्र है? तो कटंगा जो क्षेत्र है ये ध्यान रखेंगे, ये कांगो जायरे का है। इस क्षेत्र में सबसे ज़्यादा आपको तांबा मिलेगा, ठीक है, सही जवाब बा होगा।
अगला कि पृथ्वी के गिरगी से दूसरे सबसे ज़्यादा पाए जाने वाली धातु कौन सी है? ठीक है, पृथ्वी के गिरगी से दूसरी सबसे ज़्यादा पाई जाने वाली धातु का नाम है लोहा। आ नंबर सही जवाब होगा। अगला है कि मैग्नीटोगोर्स्क लोहा एवं इस्पात कारखाना कहाँ स्थित है इन ऑप्शनों में से? तो ये स्थित है रूस देश में। बा नंबर सही जवाब होगा। अगला कि कोयले का एक उदाहरण कौन सा है इन ऑप्शनों में से? तो कोयले का इनमें से एक उदाहरण है कि परतदार शैल का। ठीक है, कोयला जो उदाहरण है वो परतदार शैल का है। श नंबर सही जवाब होगा। अगला कि वर्तमान में विश्व की कुल ऊर्जा आवश्यकता का कितना प्रतिशत कोयले से पूरा होता है? 41 यानी कि 41% कोयले से पूरा होता है। आ नंबर सही उत्तर होगा। अगला कि कोयला मुख्यतः किस काल की परतदार चट्टानों में पाया जाता है? तो इसका जो सही जवाब हो जाएगा, बहुत ही प्रमुख प्रश्न है, सही जवाब इसका हो जाएगा कार्बोनिफेरस, कार्बोनिफेरस सॉरी कार्बोनिफेरस। सही जवाब बा होगा, ध्यान रखेंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि औद्योगिक क्रांति का आधार किस खनिज को कहा जाता है? यहाँ पर थोड़ा कम दिख रहा है, लेकिन मैं आपको क्वेश्चन पढ़ के सुना दे रहा हूँ। क्वेश्चन है कि औद्योगिक, ठीक है, क्रांति का आधार किस खनिज को कहा जाता है? ठीक है, तो कहा जाता है कोयलों को, ध्यान रखेंगे। जवाब इसका हो जाएगा सा नंबर, सा नंबर कोयला। अगला है कि सर्वोत्तम प्रकार का कोयला कौन सा है? तो सर्वोत्तम प्रकार का कोयला है एंथ्रेसाइट। आ नंबर सही उत्तर होगा। अगला है कि एंथ्रेसाइट एवं बिटुमिनस में कार्बन की मात्रा कम क्रमशः कितनी होती है? तो ध्यान रखेंगे अस्सी से पचासी प्रतिशत एवं पचपन से पैंसठ प्रतिशत होती है। आ नंबर सही जवाब ध्यान रखेंगे। अगला है कि गोंडवाना काल का कोयला किस प्रकार का है? तो गोंडवाना काल का कोयला किस प्रकार का है? इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बा, बिटुमिनस, बिटुमिनस बा नंबर सही जवाब। अगला कि कोयला उत्पादक देश, देशों का अवरोही क्रम कौन सा है? मतलब कि जो कोयला है वो अवरोही क्रम में किस देश में सबसे अधिक है? ठीक है, ये आपको बताना है। तो ध्यान रखेंगे अवरोही क्रम में सबसे पहले जो कोयला उत्पादक के मामले में जो देश आएगा वो आएगा चाइना। कौन सा आएगा? चाइना आएगा। फिर आएगा यूएसए, ठीक है, यानी कि अमेरिका, फिर आएगा भारत। ये है उत्पादक के मामले में, कोयला उत्पादक के मामले में देश का अवरोही क्रम। ठीक है, अगला है कि सर्वाधिक कोयला भंडार किस देश में है? तो सर्वाधिक कोयला भंडार जो है वो यू ए, ठीक है, यूएसए यानी कि अमेरिका में है बताया जा रहा है। ठीक है, अगला है कि यूक्रेन का डोनबास क्षेत्र प्रसिद्ध है किस चीज़ के लिए? तो ये प्रसिद्ध है कोयला के लिए। सा नंबर सही उत्तर होगा। अगला कि पत्थर के कोयले के भंडार में कौन सा देश अग्रणी है? तो सही जवाब इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर बा, चाइना यानी कि चीन। अगला क्वेश्चन है कि काला सोना किसे कहा जाता है? तो ध्यान रखेंगे काला सोना जो है वो कोयलों को ही कहा जाता है। कोयला, काला सोना, काला सोना जो है वो कोयला को कहा जाता है। सही जवाब सा होगा, ध्यान रखेंगे। अगला कि यदि वर्तमान दर में कोयला खपत होता रहा तो कितने वर्ष बाद समाप्त हो जाएगा? सही जवाब इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर सा 150 वर्ष में, ठीक है। अगला है कि रूर घाटी एवं अपलेशियन क्षेत्र किस देश में सुप्रसिद्ध कोयला उत्पादक क्षेत्र हैं? तो ध्यान रखेंगे इस प्रश्न का जो सही जवाब हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर द, क्रमशः जर्मनी एवं यूएसए। अगला है कि टूलोमास्क एवं खुजबास कोयला क्षेत्र किस देश में स्थित है? तो ये जो स्थित है ये है रूस में। ब नंबर सही उत्तर होगा। अगला है कि ठीक है, पेट्रो, पेट्रोलियम किस युग की जलज अवसादी शैलों का चट्टानी तेल है? तो सही उत्तर इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर, बहुत ही प्रमुख प्रश्न ध्यान रखेंगे, ठीक है, सही जवाब इसका हो जाएगा आ नंबर, ठीक है, टर्सियरी, टर्सियरी आ नंबर सही जवाब। अगला है कि विश्व के कुल ऊर्जा आवश्यकता का कितना प्रतिशत तेल द्वारा पूरा होता है? तो ध्यान रखेंगे 40% विश्व के कुल ऊर्जा आवश्यकता का तेल से पूरा किया जाता है। शाह नंबर सही उत्तर होगा। अगला कि विश्व का कौन सर्वप्रथम देश है जहां सर्वप्रथम अठारह सौ सत्तावन में कच्चे तेल को उत्पादन का आधिकारिक सांख्यिकीय ब्यौरा अभिलिखित किया गया? उस देश का नाम है रोमानिया। सही जवाब आ होगा। ध्यान रखेंगे बहुत ही कॉमन, बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न एग्जाम के लिए, सिलेक्ट कर लीजिए रो, ठीक है, रोमानिया। अगला कि विश्व का प्रथम एवं द्वितीय खनिज तेल उत्पादक देश कौन सा है? तो विश्व का प्रथम एवं द्वितीय के पहले तो आ जाएगा रूस, फिर आ जाएगा सऊदी, ठीक है। इसमें सबसे ज़्यादा आपको खनिज तेल उत्पादक देश हैं। तीन नंबर सही जवाब। अगला कि निम्न में से कौन सा विद्युत, सॉरी, निम्न में से कौन सा विद्वान आर्थिक भूगोल से संबंधित है? तो इन ऑप्शनों में से जो आर्थिक भूगोल यानी कि इकोनॉमिक्स जियोग्राफी से संबंधित है उस प्रमुख विद्वान का नाम है डेविस। सही जवाब दा होगा। अगला कि निर्माण उद्योग किस आर्थिक क्रिया में आते हैं? तो निर्माण उद्योग जो है ये द्वितीय श्रेणी में आते हैं। सही जवाब बा होगा। अगला कि मत्स्य उत्पादन व्यवसाय किस वर्ग का है? तो मत्स्य उत्पादन जो व्यवसाय है, बिजनेस है, वो प्राथमिक वर्ग का है। सही जवाब आ होगा। अगला कि विश्व के उत्तर दक्षिण विभाजन का आधार कौन सा मानदंड है? तो विश्व के उत्तर दक्षिण विभाजन का आधार का जो मानदंड है वो है, ध्यान रखेंगे। सही जवाब हो जाएगा आर्थिक विकास, सा नंबर सही जवाब होगा। अगला क्वेश्चन है कि निम्न में से किस लेखक ने अंतरिक्ष अर्थव्यवस्था में आइसो डेपेंस की संकल्पना की शुरुआत की? तो उस प्रमुख विद्वान का नाम है, उस प्रमुख साइंटिस्ट का नाम है, ध्यान रखेंगे। सही जवाब इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर, बताइए अगर आपको मालूम तो ज़रूर बता सकते हैं। सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर द वेवर, ठीक है, वेवर, ए वेवर। अगला है कि कृषि भूमि प्रयोग मॉडल एक आर्थिक मॉडल है या किसके द्वारा बताया गया, फिर कौन से विद्वान के द्वारा बताया गया? तो यह बताया गया है वान थ्यूनिन के द्वारा, आ नंबर सही जवाब। अगला कि किसी प्रदेश की कृषि दक्षता मापन के लिए निम्न में से किसका प्रयोग किया जाता है? ठीक है, तो उसमें प्रयोग किया जाता है फसलों की उपज का, आ नंबर सही जवाब होगा। अगला प्रश्न प्रस्तुत है कि निम्न में से कौन सा प्राकृतिक संसाधन लोगों को ज़्यादा आजीविका प्रदान कर रहा है? ठीक है, तो भूमि जो है ये आजीविका ज़्यादा प्रदान कर रहा है, जो प्राकृतिक संसाधन है, ठीक है, और यही लोगों को सबसे ज़्यादा आजीविका प्रदान कर रहा है। ब नंबर सही जवाब होगा कि लोग सेल करते हैं, लेते हैं, खरीदते हैं, बेचते हैं ज़मीन भूमि। अगला कि निम्न में से क्या चतुर्थिक कार्यकलापों का उदाहरण है? ठीक है, तो इसका जो सही जवाब हो जाएगा, अगर आपको मालूम तो बताएं, सही जवाब हो जाएगा द नंबर शिक्षण यानी कि एजुकेशन। अगला कि लकड़ी कटा लक, लकड़ी काटने का व्यवसाय किस श्रेणी में आता है? तो लकड़ी काटना जो है ये प्राथमिक श्रेणी में आता है, नंबर सही जवाब होगा। अगला कि द्वितीय क्रियाओं में लगे श्रमिक या फिर श्रमिकों को निम्न में से किसे द्वारा माना जाता है? तो ध्यान रखेंगे, सही जवाब इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर नीले कलर के द्वारा जाना जाता है, सही जवाब हो जाएगा ब नंबर। अगला है कि सतही खनन को किस दूसरे नाम से जाना जाता है? तो सतही खनन को ध्यान रखेंगे, प्रमुख प्रश्न है, सतही खनन को खुली काष्ठ खनन के नाम से जाना जाता है, द नंबर सही उत्तर होगा। अगला कि भूमिगत खनन पद्धति को किस नाम से जाना जाता है? तो भूमिगत खनन पद्धति को जिस नाम से जाना जाता है उसका नाम बताना है, उसका नाम है चालिक साफ्ट पद्धति, आ नंबर सही जवाब होगा। अगला कि सोह कोह क्या है? तो सोह कोह जो है वो राजस्व के स्वामित्व वाले खेत हैं, सही जवाब हो जाएगा सा नंबर। अगला कि आर्थिक भूगोल के अंग कौन से नहीं है इन ऑप्शनों में से? तो आर्थिक भूगोल का जो अंग नहीं है वो संसाधन भूगोल है, द नंबर सही जवाब होगा। अगला कि आर्थिक भूगोल को व्यवहारिक दृष्टिकोण वाला विषय किसने बताया? तो उन प्रमुख विद्वान का नाम है ड्रॉ, ठीक है, ड्रापर, ड्रापर ने आर्थिक भूगोल को व्यवहारिक दृष्टिकोण वाला विषय बताया है। आ नंबर सही जवाब होगा। अगला कि मानव के विभिन्न उद्देश्यों एवं आवश्यकताओं की पूर्ति अथवा किसी कठिनाई के निवारण में सहायक गोचर या अगोचर तत्व कौन सा है? ठीक है, तो ध्यान रखेंगे, सही जवाब आपको बताना है। ठीक है, अगर आपको मालूम है तो ठीक है, वो है संसाधन। आ नंबर सही जवाब होगा। ठीक है, तो आज की इस वीडियो में हम आपको करीब करीब 60 से 70 क्वेश्चन बताएं और उसका उत्तर बताया है, और इसी तरह के प्रश्न आपकी परीक्षा में देखने को मिलेंगे। ठीक है, और मैं कोशिश ये करूँगा कि इस पेपर मतलब कि ये जो पूरी पूरी पीडीएफ है लगभग लगभग हमारे पास इसमें तो कम ही क्वेश्चन थे, साठ वाट क्वेश्चन सत्तर करीब ऐसे ही थे। ठीक है, बाकी हमारे पास हम तैयार कर लिए हैं सौ क्वेश्चन आंसर की PDF BA fourth semester geography MCQ की। अगर आपको चाहिए तो आप दिए गए वीडियो के डिस्क्रिप्शन और Telegram लिंक से ज्वाइन होकर आप हमें पर्सनल मैसेज कर दीजिएगा कि सर हमें B A fourth semester geography की एमसीक्यू पीडीएफ चाहिए, जिसे आप इतना बोलेंगे हम आपको सेंड कर देंगे। बाकी आपका अपना ही चैनल success2u सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलते हैं एक और नए वीडियो में। जय हिंद।